गोत्रेज कंज्यूमर नी एनलेस्ट पैठख मां कंपणी ना मैनेजमेंट तरफ ती मजबुत टिपनी आवता आजे स्टॉक मां तीजी जोवा मली छे अने आसाथी ब्रोकरिज हाउस नेमोराय पन स्टॉक नो रेटीम अपग्रेट करीने बाय करियो छे ग्रोथ ने रही ने मैनेजमेंट इश्यू टिपनी करी छे आवो आती निविगत अले ये अमारा सैयोगी अधिती यागनीक पास थी अधिती इश्यू महत्वनी वाद छे आ एनलेस्ट मीट मां थी बिलकर अनलेस्ट मीट ने अंदर इंडोनेशन बिजनेस कंप्ती नो जे छे एना रिलेटेट घणी बधी पॉस्टिव कमेंट्स आफता देखे रहे छे जनो असर आपड़े जोई रहा छे पॉस्टिव छे कि यहां गाथी आज म्यूटेट ट्रेंड हतो रिवर्स थाई और फाइनली हवे यहां गाथी ग्रोथ पिकप आफतो देखा से डबल डिजिट ग्रोथ मोमेंटम मीडियम टो लॉंग टर्म माटे एक्स्पेक करी रहा छे एक्स्पैंशन अन्ने नवा लॉंचेस अल्डेडी अहां गथी लाइन अप थाई चुक्या छे अन्ने कमती पोटाना जे ओप्रेटिंग मार्जिन्स चे एन्ने हाई डिजिट न यंदर मेंटिन करवा माटे सक्षम रहा छे केमके कमती पोताना जे cost structure चे अनि अंदर खहाँ आपदा changes करया चे मेंले media cost घटाडेयो चे जे नो एक positive असर आपड़े थता जोई शू प्लस कमती जे e-commerce share चे अनि अंदर पाँ थोड़ुक पोतानो जे पाई चे ए वधरवानी प्रयतना करी रही चे जे आपने फ्रुक्टिफायो था तू देखा से आगर next जे comments बनती देखा है थी in terms of बाकी ना segments ने अंदर इपाँ positive हती home insecticides business, premiumization और एक्स्पांशन ना लिदे आपने जे खास overall growth momentum चे एक continue थाता मात्र आ segment पा नहीं, non mosquito segment ने अंदर पाँ देखा से प्लस कम्तिनों जे air freshness चे, discretionary segment त्यां कर पाँ COVID-19 ना जे pressure points हता त्यां थी एक recovery आफती देखा है रही चे अने hair care ने अंदर पाँ एक growth robust witness करी रहा चे नजर आखो, sanitary brand almost 1.5 billion revenues आने nearly 10% जिलो contribution Indonesian revenues ने अंदर करतू देखा से जेना लिदे एक positive views आप बताज, brokerage houses तरफ ती पन आफता देखा ही रहा चे All in all, आप positive comments जे आपड़े results ना वखते पन धियान राखी शो के विर इतना better turn out था ही रहा चे यहनी साथे ज ब्रोकरेज report सुपर पन एक नजर करी ले नोमूरा तरफ थी अपग्रेड नू एक rating छे जेनी अंदर neutral नू रेटिंग हतू यहने revise करी अने buy नू करी ना क्यों जे growth pillars हवे finally पोता नी जग्या पर आफता देखा ही रहा चे अने valuations अफ्रेंट पर पाँ एक मूटू अपग्रेड पुटनेस करी रहा चे जेफरी सतरफ थी खरीदारी नी सला इंटाक्ट छे टागेट प्राइसे 11.90 ना कंपनी इक्सपेक करी रहे चे ग्राजुल ग्रोथ पिकप इंडोनेशन बिजनेस नी अंदर अने बाकी ना जे आपड़े मुद्दाव डिसकास करिया एक्स्पैंशन लॉंचेस डबल डिजिट ग्रोथ एने एक पॉस्टिफ गणाई रहे चे इंपट प्राइस इंफलेशन थोडू उपनी साइट छे बट कंपनी जे प्राइस हाइक्स लाई रहे चे अने कॉस्ट सीविंग करी रहे चे अनलीदे थोडू कंबैट थतू देखा से इउस स्पेसिफाइड मैनर मा कमेंट करी चे तो धियान राकों मार्जिन साफरेंट पर मेंटेन रहे से इवी शक्यात आओ छे अने साथे CLSA तरफ ती जे रेपोर्ट हतो एनी अन्दर आउट परफॉमनू रेटिंग 1050 सुधी ना टागेट प्राइस सिमिलर कमेंट चे अने प्रेशर हवाई घटी रहे हुचे अने जे डबल डिजित ग्रोच चे इस सस्टेनबल रहे चे ये वथारे सारा परामेटर सुपर मार्जिस मेंटाइन काषे ये इस एकस्पेक करी रहाचे मैकवरी तरफ थी आउट परफॉमनू रेटिंग 1300 ना टागेट प्राइस रिकावरी नियर टम परफॉमन्स नी अंदर जे इंडोनेशन बिजनस मा देख रहे चे ये बेटर आयांगा थी प्रोस्पेक्स बताई रहे चे वन अफ तोपक्स कंजुमर स्पेस नी अंदर आने गणाई रहाचे उन्ने कंपनी जे प्रिममाइजेशन नी इन्नोवेशन स्पेशली कोर कैटेगरीज नी अंदर करी रहे हुचे अनली अगर केविर इतना असर थाया चे या नी परफॉम्क खास ध्यान राकू जो अब अधाच जे टागेट प्राइस रिविजन और रेटिंग रिविजन जोई रहाचे अनलेस्ट कमेंट्स नी अंदर टेम अनेजमेंट नोव कॉंफिदेंस या थावत रहोचे अन आवर रिली ते आपडे स्टॉक प्राइस नी अंदर एक पॉस्टिव रिफ्लेक्शन विटनेस करी रहाचे यान राकू